Hello everyone, this is Komal, your SST educator. Welcome back to your favorite channel Magnet Brains. Magnet Brains आपको प्रोवाइड कराता है हाई क्वालिटी एजुकेशन, वो भी बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट, किंडरगार्टन से लेके क्लास ट्वेल्थ तक की। आज मैं फिर से एक बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही बढ़िया, मेरा भी पर्सनली फेवरेट टॉपिक लेकर आई हूँ, When the Man Eater Came to India. जब एक मैन ईटर, जो इंसानों को खाने वाला एक दानव, एक डेविल इंडिया में एंटर हुआ था, जैसे ये एक टाइगर जो कि एक फीमेल बंगाल टाइगर थी, ठीक है। इसके बारे में आज हम क्या करने वाले हैं, इसकी जानकारी लेने वाले हैं। मैं रीड करूंगी और उसके बाद आपको ब्रीफ में हर चीज़ बहुत अच्छे से समझाऊंगी। बहुत इंटरेस्टिंग आपको लगेगा, ऐसे गुस्से में ऐसे देख रही है ना आपको। चलो, important facts about Champawat tigress, जिसको चंपावत टाइग्रेस भी कहा जाता था। The story of Champawat man-eater did not start in India but neighboring Nepal in the late 1890s. ये कहाँ की थी? ये नेपाल की थी। ये स्टार्ट हुई थी, ये शुरुआत इसकी जो थी नेपाल से हुई थी, ठीक है। कब? 1890s में। It is believed that the Champawat man-eater was shot on its face, leaving it broken upper and lower canine teeth on the right side. अब ये था कि मारा होगा, जब ये हंटिंग करती होगी तो किसी शूटर ने, किसी शिकारी ने मारा होगा, है ना, तो उसका जो कैनाइन है, है ना, लोअर और अपर, वहाँ वो ब्रोक थोड़ा टूट गया होगा, घायल हो गया, मतलब दिक्कत हो गई। अब जिससे मांस को पकड़ते हैं, शिकार को पकड़ते हैं, हंटिंग करते हैं, तो वो क्या हो गया, वो मतलब सही नहीं था, प्रॉब्लम होने लग गई थी उसको, ठीक है। Which meant that she was not able to hunt her usual prey. मतलब अपने जो यूजुअल प्रे हैं, जैसे भाई अगर जंगली जो पिग मिल जाए, है ना, वहाँ पे, अ, जो भी, अ, जंगलों में मिलता है, हिरन मिल जाए, ये ऐसे पावरफुल इस टाइप के प्रे, बड़े-बड़े बफेलोज वगैरह जो है, हम कह सकते हैं जंगली बफेलो, ये सब जो भी कुछ मिल जाए तो उनको पकड़ना थोड़ा मुश्किल था, क्योंकि उसके दांत में जहां से पकड़ती है, जिससे ऐसे कैनाइन से अटैक करती है, बाइट फोर्स जो लगाती है वहां से, तो वो इतना नहीं था, तो यानी यूजुअल प्रे को नहीं पकड़ सकती थी। So like in the case of the other man eaters, she started looking for easier prey, humans. Champawat man eater enters India. अब क्या हुआ, अब जब उसे लगा कि मैं नॉर्मल जो जानवरों का शिकार करती थी वो नहीं पकड़ सकती, तो इंसान, इंसान तो सबसे आसान है पकड़ना, इंसान थोड़ा बहुत भागेगा, पकड़ में आ ही जाएगा, तो इंसानों को पकड़ना बहुत आसान था। तो इसने भी मैन ईटर, बाकी मैन ईटर्स की तरह इंसानों को अपना शिकार बनाना शुरू कर दिया। अगर हम मैन ईटर बोलते हैं यानी इंसानों को खाने वाले, ठीक है। चलो देखो इस तरीके से खा रही है, ऐसे पकड़ के ले आ रही है ना लड़की को ऐसे। इन हर टेरिटरी यानी उसके एरिया में, in the Kumaon district in Uttarakhand the man eater continued her hunt. अब वो नेपाल से कहाँ आ गई, इंडिया में एंटर हो गई। क्यों? क्योंकि नेपाल की आर्मी भी उसे पकड़ नहीं पा रही थी, बहुत दिक्कत होती थी, बहुत वहां पे भी खूब मार धाड़ मचाई उसने, खूब लोगों को खाया है, लेकिन जैसे तैसे उन्होंने ऐसे बोलते ना कि जो मुसीबत इधर खिसका दी, तो उन्होंने जो ये मुसीबत है कह सकते हैं, ये kumaon के रास्ते एंटर हुई उत्तराखंड में, वही है नेपाल उत्तराखंड पास पास ही है, ठीक है। अब हंटिंग तो चालू थी भाई, भूख लगती तो हंटिंग तो करेगी, रुकेगी तो है नहीं, और इंसान का खून लग जाए जो भी बड़े आसानी से, और क्या चाहिए।
Almost all her attack happened during the day and most of the victims were women or young girls. इसका अटैक यूजुअली दिन के टाइम में होता था और ज़्यादातर इसका जो, अ, कह सकते हैं किसको शिकार बनाती थी, औरतों को और छोटी-छोटी बच्चियों को, ठीक है। Who venture into or close to the forest to collect fodder for their cattle. जो क्या काम करती नहीं, देखो क्या होता है ना, टाइगर कैसे कैसे शिकार करता है, देखो जो, अ, वुमेन है या जो लड़कियां हैं वो क्या करती है, घास काटती है। पहाड़ियों में हम देखते हैं गांव में ऐसे झुक के घास काटती हैं। झुक के जब घास काटा जाता है तो उनको लगता था कोई दूसरा, ऐसा लगता है जैसे दूसरा जानवर है, तो ज्यादा करके बहुत ज्यादा इस चक्कर में वो अटैक भी करती थी। उसको लगता है जैसे कोई दूसरा चार पैरों वाला कोई दूसरा जानवर है, तो इसलिए भी बहुत ज्यादा वो शिकार बनाती थी। फिर धीरे धीरे उसको आदत हो गई, क्योंकि खेतों में ज्यादातर ये फील्ड में काम करने के लिए फॉडर वगैरह घास वगैरह कलेक्ट करने के लिए वुमेन जाती थी। In India too, there were several attempts to hunt her down, but she managed to outsmart them all by traveling large distances at night. देखो टाइगर्स जो होते हैं ना, उनका विजन बहुत अच्छा होता है, मतलब वो रात में बहुत क्लियरली देख पाते हैं और वो नाइट में एक्टिव होते हैं, नॉक्टर्नल बोला जाता है। जैसे लायंस होते हैं ना, नाइट में सो जाते हैं, लेकिन जो, अ, टाइगर्स होते हैं रात में बहुत एक्टिव रहते हैं, ठीक है। तो ये पूरा इतनी दूर दूर तक ट्रेवल करती थी एक गांव से दूसरे गांव, ताकि कोई पकड़ ना पाए, है ना, ठीक है। तो कोशिश पूरी की गई लेकिन कोई पकड़ नहीं पाता था। क्यों? क्योंकि लंबा लंबा ट्रेवल करती थी between villages and forest after every kill. जहां मारा वहां से ट्रेवल करके दूसरी जगह, फिर वहां मारेगी, फिर ट्रेवल करके दूसरे जंगल, फिर मारेगी, फिर दूसरे गांव, ऐसे करके ट्रेवल करती रहती थी, ठीक है। Jim Corbett was not a professional hunter, but he knew the forest, animals and how to shoot one down if needed. Jim Corbett का नाम आपने सुना होगा, कॉर्बेट नेशनल पार्क है उत्तराखंड में, ठीक है। तो वो प्रोफेशनल हंटर नहीं थे, प्रोफेशनल शिकारी नहीं थे, लेकिन उन्हें पता था एनिमल्स के बारे में, फॉरेस्ट के बारे में कि कैसे भाई इन्हें पकड़ा जा सकता है, अगर कभी कुछ हो जाए तो कैसे इनको भाई कंट्रोल में या शॉर्ट शूट करा जा सकता है। Corbett began pursuing the Champawat man-eater in the village of Pali, where the tigress had just made a kill, her 435th documented human victim. मतलब उसने अपना 435 किल नंबर का किल, 435 लगभग नंबर का इंसान उसने लगभग लगभग फ्रेश मारा ही था। डॉक्यूमेंटेड किल 436 उसने टोटल मारे थे। गिनीज वर्ल्ड बुक में इसका नाम भी है, ठीक है, इतने ज्यादा मोस्ट किल के नाम से। Jim Corbett followed the trail of blood the tigress left behind after killing her last victim, a 16-year-old girl. छो-, 16 साल की एक लड़की को लगभग वो फ्रेश मार के छोड़ के वो वहां आई थी, है ना। या जैसे इस तरीके से देखो, ऐसे ऐसे लेके ऐसे खून के जो है ट्रेसेस मिले होंगे, ब्लड के ट्रेसेस मिले होंगे, तो जिम कॉर्बेट ने उसे फॉलो करा होगा। The Champawat tiger was found, अब उन्होंने ढूंढ लिया, थोड़ा बहुत नहीं मशक्कत हुई, इतनी इजीली नहीं हुआ।
और killed by Jim Corbett. Champawat tigress को फाइनली ढूंढा जिम कॉर्बेट ने और मार डाला। Champawat man eater finally eliminated, और फाइनली भाई वो उसकी डेथ हो गई, मारी गई। देखिए इस तरीके से शिकार करा, इमेज है ना, देखो कितनी प्यारी गुड्डे जैसी लग रही है ना, टेडी बियर होगा कोई आर्टिफिशियल सा, नकली सा, लेकिन बहुत ज़्यादा खूंखार और खतरनाक थी। तो कैसी लगी भाई आपको चंपावत टाइग्रेस, जो हमारी मैन ईटर थी, जो इंडिया में एंटर हुई थी, उसके बारे में छोटी सी इंफॉर्मेशन मुझे कमेंट में ज़रूर बताना और ज़्यादा से ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करते जाना। सो, इसी के साथ ही वीडियो एंड होती है। अगर आप और भी वीडियो के लेक्चर्स देखना चाहते हैं तो आप magnet brains के यूट्यूब चैनल, एप्लीकेशन और वेबसाइट से देख सकते हैं। E-Notes और ई बुक्स की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में अवेलेबल है। ये सारे हाई क्वालिटी के कोर्सेज हैं जो कि हंड्रेड परसेंट फ्री आपको अवेलेबल है। आप हमें सारे प्लेटफॉर्म पर फॉलो कर सकते हैं। भाई लाइक करना मत भूलना, शेयर करना मत भूलना और चैनल को सब्सक्राइब करना तो बिल्कुल भी मत भूलना। Thank you so much for watching.